हेलो बच्चों, आज का इमला का वीडियो कक्षा 6, 7 और 8 के बच्चों के लिए लाई हूँ और टॉपिक वही है जो पिछला था, अपना स्थान स्वयं बनाइए, उसका ये सेकंड पार्ट है और ये चैप्टर कक्षा 6 की मंजरी किताब से मैं लेकर आई हूँ। मैंने आपको बताया था तीन पार्ट्स में ये इमला की वीडियो मैं बनाऊंगी क्योंकि चैप्टर लंबा है, तो ये सेकंड पार्ट है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको फ्यूचर में अपलोड होने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलें और आप उन्हें मिस ना करें। Thank you. मेरे एक वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स में, नियर एंड डियर में शेयर भी करिए। Thank you so much. Imla शुरू करने से पहले फिर से आपसे कहना चाहूँगी कि हर तरह के पंक्चुएशंस और मात्राओं का ध्यान रखते हुए लिखेंगे। मैं बोलना शुरू करती हूँ। युवक ने युवक ने लगातार कई दिनों तक कई दिनों तक उस दफ्तर को युवक ने लगातार कई दिनों तक उस दफ्तर को साफ करके साफ करके उसे उसे शाही दफ्तर का शाही दफ्तर का रूप दे दिया रूप दे दिया। उस दफ्तर में उस दफ्तर में एक उस दफ्तर में एक छोटी सी कोठरी थी। छोटी सी कोठरी थी। युवक ने युवक ने उसकी जांच पड़ताल युवक ने उसकी जांच पड़ताल की तो पता चला तो पता चला कि पिछले सालों में पिछले सालों में बादशाह बादशाह के पास जो निजी पत्र आए थे, निजी पत्र आए थे, उनके लिफाफों उनके लिफाफों का ढेर, उनके लिफाफों का ढेर उस कोठरी में, उस कोठरी में था। युवक ने लगातार कई दिनों तक उस दफ्तर को साफ करके उसे शाही दफ्तर का रूप दे दिया। उस दफ्तर में एक छोटी सी कोठरी थी। युवक ने उसकी जांच पड़ताल की तो पता चला कि पिछले सालों में बादशाह के पास जो निजी पत्र आए थे उनके लिफाफों का ढेर उस कोठरी में था। उनमें से उनमें से बहुत से लिफाफों बहुत से लिफाफों पर उनमें से बहुत से लिफाफों पर सोने की सोने की पच्चीकारी थी पच्चीकारी थी और रत्न जड़े थे, रत्न जड़े थे। ये वे लिफाफे थे, ये वे लिफाफे थे जो विवाह जैसे जो विवाह जैसे शुभ अवसरों पर शुभ अवसरों पर दूसरे राजाओं दूसरे राजाओं और और अमीर अमीर उमरावों अमीर उमरावों के यहाँ, अमीर उमरावों के यहाँ से आए थे। युवक ने युवक ने कारीगर लगाकर कारीगर लगाकर सब कीमती सामान, सब कीमती सामान लिफाफों पर से, लिफाफों पर से उतरवा लिया और और बाज़ार में बेच दिया, और बाज़ार में बेच दिया। उनमें से बहुत से लिफाफों पर सोने की पच्चीकारी थी और रत्न जड़े थे। ये वे लिफाफे थे जो विवाह जैसे शुभ अवसरों पर दूसरे राजाओं और अमीर उमरावों के यहाँ से आए थे। युवक ने कारीगर लगाकर सब कीमती सामान लिफाफों पर से उतरवा लिया और बाज़ार में बेच दिया। सामान बेचकर सामान बेचकर उसे कई हज़ार रुपए मिले, कई हज़ार रुपए मिले। उनमें से उनमें से कुछ रुपए तो कुछ रुपए तो उसने दफ्तर में बढ़िया फर्नीचर और चित्र आदि लगाने में खर्च कर दिए, खर्च कर दिए और बाकी और बाकी सरकारी खजाने में, और बाकी सरकारी खजाने में जमा कर दिए। सामान बेचकर उसे कई हज़ार रुपए मिले। उनमें से कुछ रुपए तो उसने दफ्तर में बढ़िया फर्नीचर और चित्र आदि लगाने में खर्च कर दिए और बाकी सरकारी खजाने में जमा कर दिए।
जहाँ वह जहाँ वह सामान बिका, जहाँ वह सामान बिका, उसने उसकी भी रसीद ली, उसने उसकी भी रसीद ली और और जहाँ से यह, जहाँ से यह सामान खरीदा गया, सामान खरीदा गया, उसकी भी उसकी भी। दफ्तर सचमुच दफ्तर सचमुच शाही दफ्तर हो गया। दफ्तर सचमुच शाही दफ्तर हो गया। चुगलखोरों ने राजा से उसकी शिकायत की, उसकी शिकायत की कि वह कि वह रुपया लुटा रहा है, वह रुपया लुटा रहा है। जहाँ वह सामान बिका उसने उसकी भी रसीद ली और जहाँ से यह सामान खरीदा गया उसकी भी। दफ्तर सचमुच शाही दफ्तर हो गया। चुगलखोरों ने राजा से उसकी शिकायत की कि वह रुपया लुटा रहा है। एक दिन राजा गुस्से में भरे दफ्तर गए तो दफ्तर की हालत दफ्तर की हालत देखकर दंग रह गए, दंग रह गए। फिर भी उन्होंने, फिर भी उन्होंने तेज़ आवाज़ में पूछा, तेज़ आवाज़ में पूछा, तुमने यह सजावट, तुमने यह सजावट किसके रुपए से की, किसके रुपए से की? दफ्तर के रुपए से हुजूर, दफ्तर के रुपए से हुजूर।
कहकर उसने कहकर उसने राजा को रद्दी लिफाफों की, रद्दी लिफाफों की कहानी सुनाई और खजांची से गवाही, खजांची से गवाही दिलाई कि दफ्तर का सामान, कि दफ्तर का सामान खरीदने के बाद बचा हुआ रुपया खजाने में जमा किया गया है। एक दिन राजा गुस्से में भरे दफ्तर गए तो दफ्तर की हालत देखकर दंग रह गए। फिर भी उन्होंने तेज आवाज़ में पूछा, तुमने यह सजावट किसके रुपए से की? दफ्तर के रुपए से हुजूर। कहकर उसने राजा को रद्दी लिफाफों की कहानी सुनाई और खजांची से गवाही दिलाई कि दफ्तर का सामान खरीदने के बाद बचा हुआ रुपया खजाने में जमा किया गया है। राजा रीझ गए, राजा रीझ गए और उस युवक को, और उस युवक को अपने राज्य का, अपने राज्य का वित्त मंत्री बना दिया, वित्त मंत्री बना दिया। इस कारण इस कारण दूसरे मंत्रियों को, दूसरे मंत्रियों को परेशानी होने लगी, परेशानी होने लगी, क्योंकि वह क्योंकि वह ना स्वयं, क्योंकि वह ना स्वयं बेईमानी करता था, ना किसी को, ना किसी को करने देता था। उसके बाद से तो, उसके बाद से तो जो भी मंत्री, जो भी मंत्री राजा के पास जाता, उस युवक की शिकायत करता, उस युवक की शिकायत करता, जिससे कि जिससे कि वह राजा की नज़रों में, वह राजा की नज़रों में गिर जाए।
राजा रीझ गए और उस युवक को अपने राज्य का वित्त मंत्री बना दिया। इस कारण दूसरे मंत्रियों को परेशानी होने लगी, क्योंकि वह न स्वयं बेईमानी करता था, न किसी को करने देता था। उसके बाद से तो जो भी मंत्री राजा के पास जाता, उस युवक की शिकायत करता, जिससे कि वह राजा की नज़रों में गिर जाए। हेलो फ्रेंड्स, मेरे वीडियोस को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को एक लाइक दिया करिए और अपने सारे फ्रेंड्स में, अपने रिलेटिव्स में प्लीज़ शेयर करिए। Thank you so much.